तिर दोष्टों नमस्कार दोस्तों मैं पृति स्रीवास्तु आज आपके लेकर आएं हूं सिंदू के नहें कि कुछ कहाली आप सभी जानते हैं के हिंदू ध्रग में वहवायत इस्तिर्या ही मांग में सिंदूर लगाती हैं जो मांग में बालों की पीचों बीच में एक मांग बना कर उसमें सिंदूर भरा जाता है उस सिंदूर का एक विभायत इस्त्री के लिए अपने पती के लंबी उम्र और उसकी सुक सम्रिदी के लिए माना जाता है कहते हैं जो विभायत इस्त्रियां होती हैं वे सिंदूर लगाने से अपने पती की उम्र की कामना अच्छे से करती है कहा जाता है कि मा पारवटी ने अपने पती यानी की शिव की सिवक का संबान खंडित न हो उसके लिए उन्होंने अपने जीवन की आहोती देनी और इसी कारण से माना जाता है हिंदू धर्व में कि अगर आप विवायत इस्त्रिया मांग में सिंदूर सजाती हैं तो वह पारवती का प्रतिक है उनका अश्रिवाद आप पर सदा बना रहेगा और आपके पती की लंबी उम्र ऐसे ही रहे इसलिए भी हिंदू धर्व में सिंदूर का अलग ही महत है यह सोभागे की और संकीत करता है पत्नी अपनी मांग में सिंदूर सजाती है और उस सिंदूर का वह शक्तिका प्रतिक माना जाता है कहा जाता है कि पत्नी अपनी मांग में सिंदूर सजाने के पार अपने पती को यम्रोक से भी खीश लाती है इसलिए भी माना जाता है कि पत्नी अगर मांग में सिंदूर लगाती है तो वैं अपनी पत्नी की लंबी उम्र की काम ना करती है इस्त्रियों का सिंदूर लगाने का महत वन्ना वरात्री और संक्रांथी पे भी अधिक माना जाता है कहते हैं, इन तोहारों पर अगर पत्नी अपनी मां में सिंदूर सजाती है तो उसके पती की उम्र काफी हद तक लंबी हो जाती है और इसका अलग ही महत्व है हिंदू धरम में सिंदूर लगाने का एक और महत्व ये भी माना जाता है कि यह पारत धातू से बना हुआ और हल्दी के चून का मिक्स सिंदूर जब तयार होता है और इसको अगर आप मांग पेंट सजाते हैं तो इससे आपके होने वादी की आपके योश हमताओं के सक्रिय हो जाती है और इस्त्रियों के एक शाइं भी सक्रिय मारी जाती है कहते हैं सिंदूर इसलिए ऐ विवाहित इस्त्रिया नहीं लगा सकती सिर्फ विवाहित इस्त्रिया ही लगाती है और हिंदू धर्म में इसका अपना इक विचार भी माना जाता है तो ये हैं वे कारण के हिंदू धर्म में सिंदूर का क्या महत्व है लाइक, शेर और सब्सक्राइब करने ना भूले जब तक के लिए मैं पृति स्री वास्तव आपसे इजासत लेती हूँ